नमस्कार किसान भाईयो अगर आपकी भी धान की फशल में बलिया निकलना आरंब हो चुकी है तो आप अपनी धान की फशल में इस दमदार इस्प्रे का प्रयोग जरूर करें यदि आप इस स्प्रे का प्रयोग करते हैं तो आपकी धान की बल्यों का साइज बड़ा होगा और 100% दाने भरे होंगे आपकी बल्यों में दाने मोटे, सुन्दर, चमकदार और वजंदार भरेंगे इसलिए इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिए अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो सस्क्राइब करके बेल आइकन को दबाए किसान साथी हो जिब हमारी धान की फशल में बल्या निकल रही है तब ये समय पोदों के लिए अत्यंत महद्वपून है इस समय हमारे धान के पोदों को पोशक तद्वों की आवशकता होती है यदि हम सह फासफोरस और पोटास की जरूरत होती है इसलिए आप एन पीके 0-22-34 का प्रयोग कर सकते है इसमें बाबन प्रतिशत फासफोरस और 34 प्रतिशत पोटास होता है इस दोरान बोरान और जिंक का भी प्रयोग करना चाहिए यदि इन तीनों को मिलाकर स्प्रे किया जाए तो परिणाम बहतरीन होंगे आपकी धान की बालिया लंबी और गुच्छेदार आएंगी और सभी बालियों में शो प्रतिशत दानों का भराब होगा आपकी धान में अधिक पैदाबार के लिए एन पीके 0-22-34 का मातरा 1.5 किलोग्राम प्रतिएकर ले और इसे अन्नी पोशक तद्वों के साथ मिलाकर इस्प्रे करें ध्यान रहें कि इस्प्रे शुवे नहीं वलकि श्याम को करें साथ ही आपके खेत में नमी होनी चाहिए एक अंतिम बात अगर आपके पोदे में रोग लगने की संभाब ना हो तो अच्छे कीट ना सक और फंगी शायट का देवाद